हेलो बच्चों, गुड आफ्टरनून। आज के इस टॉपिक में हम लेकर आए हैं आपके लिए यूनिट एंड मेजरमेंट के अगले चैप्टर्स। आज, आज का स्पेसिफिक जो टॉपिक है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है इस क्वेश्चन में, और ये इसी क्वेश्चन के लिए नहीं है, आगे भी आप प्लस टू भी पढ़ेंगे जब आप, या प्लस वन के कुछ अगले चैप्टर्स के क्वेश्चन करेंगे, ये एरर जो है आपके पास या ये टॉपिक जो है ये आपको हमेशा आएगा ही आएगा, ठीक है। इसका यूज़ बड़ा रहता है आपके पास, तो इसको समझना है कैसे करना है, और बड़ा आसान है क्योंकि इसमें जो टर्म है ना परसेंटेज एरर, ठीक है, ये जो परसेंटेज एरर है ये हम काफ़ी टाइम से स्कूल टाइम में पढ़ते हैं, लेकिन जब भी मैंने देखा है बच्चे अप्लाई करने की बारी आती है तो उसको अप्लाई नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो आज का क्वेश्चन है, a body of mass 20 gram has volume 5 centimetre per cube, the maximum possible error in the measurement of mass and volume respectively. Maximum possible error दिया है, ठीक है, it mean ये डेल्टा दिया है आपके पास, ये दिया आपके पास रिस्पेक्टिवली बोला है तो पहले मास का यूज़ किया तो पहले मास का दिया है, ये डेल्टा एम दिया है और ये क्या दिया है, डेल्टा we दिया है। डेंसिटी बोला है तो हमें सबसे पहले पता है कि क्वेश्चन में कभी भी सॉल्व करना है क्या लिखना है, गिवन क्या है आपके पास, गिवन में आपके पास मास दिया है 20, ठीक है, ग्राम, वॉल्यूम दिया है 5 सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है, डेल्टा एम दिया आपके पास 0.01, ठीक है। अब इसमें UNITS नहीं है तो हमें मेंशन कर लेना कि ग्राम में दिया है, और डेल्टा we दिया है आपके पास 0.1 सेंटीमीटर क्यूब। अब आपको डेंसिटी बोला है, हमें पता है डेंसिटी क्या होती है, मास अपॉन वॉल्यूम। जब भी हम एरर लगाते हैं relative error, delta rho upon rho, क्या आ जाएगा, delta M upon M. Relative error में आपको पता है चाहे टर्म डिवाइड कर रही है मल्टीप्लाई कर रही है, बीच में साइन क्या रहेगा, प्लस का, डेल्टा वी अपॉन we. तो डेल्टा एम अपॉन एम, इसको आप रिलेटिव एरर बोलते हैं, ठीक है, इस डेल्टा एम अपॉन एम को रिलेटिव एरर बोलते हैं आप, ठीक है, ये है आपके पास रिलेटिव एरर, ठीक है। और परसेंटेज अगर निकालना है तो मल्टीप्लाई बाय क्या कर दो, 100 से। तो अब आ जाइए सॉल्व करेंगे आप इसको, delta rho upon rho is equal to delta M, delta M दिया आपके पास 0.01 upon 20 plus delta V 0.1 upon five. अब देखो यहाँ तक हर बच्चा कर लेगा, लेकिन जब इसको सॉल्व करने की बारी आएगी इसमें आप ज़्यादा गलती करेंगे। तो इसका और इजी तरीका मैं आपको बताता हूँ क्या करेंगे। पहले डेसिमल को हटा दो सभी को, क्या आ गया 20, दो और जीरो लग गई ऊपर से क्योंकि डेसिमल अब यहाँ है, इसके बाद दो जीरो आएंगी नीचे, प्लस वन अपॉन फिफ्टी। अब क्या करेंगे आप, वन अपॉन टू, इसको वन थाउजेंड ले लिया मैंने, अलग लिख दिया, वैसे ही वन बाई फाइव ठीक है, sorry, one by five into ten. अब डिवाइड करेंगे आप, देखो दो से वो एक को डिवाइड इजीली कर सकते हैं आप, zero point five upon one thousand plus zero point two upon ten. अब जब इसको सॉल्व किया फर्दर आपने तो जीरो पॉइंट, देखो एक दो तीन, तो डेसिमल के बाद तीन और जीरो लगाई मैंने, फिर पाँच आ गया मेरे पास, plus zero point zero two. जब इसको ऐड किया zero point zero two zero five. अब मेरे को परसेंटेज एरर चाहिए, परसेंटेज, तो परसेंटेज एरर में क्या करेंगे आप, zero point zero two zero five into hundred percent, तो सौ से मल्टीप्लाई किया दो पॉइंट और आ जाएगा two point zero five percent या अप्रॉक्सीमेटली टू परसेंट, और मेरा आंसर क्या आ गया आपके पास, बी। समझे आप, क्लियर है यहाँ तक? तो ये चीज़ आपको सीखनी है और ऐसा नहीं है किसी में, बाकी जगह भी आपको यूज़ होगा टर्म। ओके, नेक्स्ट आता है हमारे पास, नेक्स्ट क्वेश्चन है, a copper wire is stretched to make zero point one percent lock. एक वायर को स्ट्रेच किया, what is the percentage change in its resistance. तो देखो ये प्लस टू में जब आप करंट इलेक्ट्रिसिटी करते हैं तो वहाँ भी ये क्वेश्चन आता है, और ये परसेंटेज इंक्रीज एक इंपॉर्टेंट टर्म है, ठीक है। इसको करना कैसे है अपने पास, तो देखिए आपको पता है रेजिस्टेंस का फॉर्मूला होता है हमारे पास रो एल अपॉन ए। जब हम इसको स्ट्रेस्ड करते हैं, स्ट्रेस्ड में देखो मटेरियल वही रहता है, तो स्ट्रेस्ड में रेजिस्टेंस क्या आ जाता है, is equal to rho L square upon volume, जो कांस्टेंट होता है, तो यहाँ पे आर डायरेक्टली टू the क्या आ रहा है, एल स्क्वायर। तो ये रिलेशन आता है आपके पास। अब यहाँ पे स्ट्रेस्ड बोला है उसने, तो परसेंटेज चेंज क्वेश्चन में गिवन क्या है मेरे पास, percentage change in its length कितना दिया है, जीरो पॉइंट वन परसेंट। अब मुझे परसेंटेज चेंज इन आर निकालना है, ठीक है। तो अगर मैं डेल्टा आर में परसेंटेज चेंज निकालूंगा तो क्या आ जाएगा, देखो जब इसके ऊपर एरर लगाएंगे जो पावर है पावर आगे आ जाएगी, two into delta L percent, कितना दिया डेल्टा एल परसेंट आपके पास जीरो पॉइंट वन परसेंट, तो मल्टीप्लाई किया आपने कितना आ गया zero point two percent. Clear है, तो आपके पास ऑप्शन आ गया इसमें ए। क्लियर है।